दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। आप लोगों को पता होगा कि whatsapp की नया प्राइवेसी पॉलिसी जब से आई है तब से whatsapp जो है सवालों के घेरे में है और काफ़ी सारे लोग जो है प्राइवेसी पॉलिसी को, नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री कर लिए हैं। काफ़ी सारे लोग जो है नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं किए हैं। आप लोगों को पता होगा कि एग्री करने के लिए whatsapp की तरफ से बहुत दफ़ा टाइम दिया गया, बहुत सारी चीज़ें लागू करने को बोला गया, लेकिन फाइनली whatsapp की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। अगर आप whatsapp का नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं किए हैं तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि whatsapp आपका whatsapp अकाउंट डिलीट नहीं करेगा। इसके साथ ही आपको लिमिटेड फंक्शन भी नहीं देगा, पूरा के पूरा फंक्शन देगा इस्तेमाल करने को। यहाँ पर whatsapp की तरफ से ये बताया गया था कि अगर आप 15 मई तक नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं करती हैं तो आप जो है पूरा फंक्शन इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। लिमिटेड फंक्शन आपको इस्तेमाल करने को मिलेगा और लिमिटेड फंक्शन कैसे काम करता है इसके ऊपर हम डिटेल में वीडियो बना चुके हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर लिंक है, उस पर क्लिक करके आप चाहो तो देख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए whatsapp की तरफ से जो अपडेट दिया गया है इसमें whatsapp ने ये बता रखा है कि अगर आप प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं करते हो फिर भी आप जो है पूरा फंक्शन को इस्तेमाल कर पाओगे, आपको लिमिटेड फंक्शन वाला फैसिलिटी नहीं दिया जाएगा, किसी भी अकाउंट पर लिमिटेड फंक्शन वाला फैसिलिटी नहीं दिया जाएगा। लिमिटेड फंक्शन में होता क्या था कि आप अपने चैट लिस्ट को ना खोलकर केवल और केवल नोटिफिकेशन के तौर पर बातचीत कर पाते थे, कॉलिंग वगैरह कर पाते थे, कॉल रिसीव कर पाते थे। जब भी आप चैट लिस्ट खोलने जाते उस समय आपको बताया जाता कि आप पहले प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री करो, तभी आप यहां पर चैट लिस्ट को खोलकर बातचीत कर सकोगे, मैसेज वगैरह कर सकोगे। लेकिन अभी भी आप देखोगे कि यहाँ पर जब चैट लिस्ट आप खोलने जाते हो और प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं करते हो तो आपको वहाँ पर पॉपअप तो नज़र आता है, नोटिफिकेशन तो नज़र आता है कि नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री करिए, लेकिन बगल में नट नाउ की भी ऑप्शंस आते हैं जहाँ पर क्लिक करके आप जो है उसे हटा सकते हैं टेम्प्रोरली के लिए। उसके बाद फिर से आप whatsapp ओपन करोगे तो फिर से आपको नोटिफिकेशन या फिर पॉपअप दिया जाएगा, लेकिन उसे बिना एग्री किए आप हटा सकते हो। लेकिन यहाँ पर लिमिटेड फंक्शन की बात करें तो अब आप लोगों को लिमिटेड फंक्शन वाला चिंता खत्म है। अगर आप प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं करते हो फिर भी आप whatsapp के पूरा फंक्शन को इस्तेमाल कर पाओगे। लेकिन whatsapp की तरफ से ये बताया गया है कि जब तक आप नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री नहीं करोगे तब तक whatsapp जो है आपको नोटिफिकेशन और पॉपअप भेजते रहेगी कि आप इसे एग्री कर लीजिए, एग्री कर लीजिए। अब ये आपके मन के ऊपर है कि आप इसे एग्री करना चाहते हैं या फिर नट नाउ करना चाहते हैं। आपको नट नाउ के ऑप्शंस मिलेंगे और एग्री का ऑप्शंस मिलेगा। तो आप अगर एग्री नहीं भी करोगे तो भी आप लोग whatsapp इस्तेमाल कर पाओगे, पूरा के पूरा फंक्शन इस्तेमाल कर पाओगे।
अगर आप एग्री कर चुके हो या फिर करते हो फिर भी आप जो है पूरा के पूरा फंक्शन इस्तेमाल कर पाओगे। तो एक बहुत बड़ी अपडेट whatsapp की तरफ से कहा जा सकता है। लोगों के मन में लगातार ये डर पैदा हो रहा था कि हमारे अकाउंट पर कब लिमिटेड फंक्शन कर दिया जाएगा, ये कोई नहीं जानता, जो कि यहाँ पर 15 मई को समय दिया गया था, लेकिन 15 मई के बाद भी देखा गया तो whatsapp की तरफ से लिमिटेड फंक्शन वाला फीचर्स देखने को नहीं मिला। लेकिन यहाँ पर अब जो है फाइनली whatsapp की तरफ से बता दिया गया है कि आप एग्री नहीं करते हो फिर भी आपको पूरा के पूरा फंक्शन इस्तेमाल करने को मिलेगा। और अगर आप एग्री कर लेते हो तो अच्छी बात है, बस आप लोग एग्री कर लोगे तो आपको नोटिफिकेशन या फिर पॉपअप एग्री करने का नहीं मिलेगा, जिससे आप परेशान नहीं होगे। तो इस छोटे से वीडियो में हमने आपको बहुत बड़ा अपडेट दिया है whatsapp को लेकर। अगर आप नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी एग्री नहीं किए हैं और नहीं करना चाहती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई जोर ज़बरदस्ती whatsapp की तरफ से नहीं किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर पूरा फंक्शन आपको इस्तेमाल करने को दिया जाएगा। पहले होता था कि यहाँ पर जोर ज़बरदस्ती करके लगता था कि whatsapp जो है प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री करवा रही है, अगर एग्री नहीं करेंगे तो हम अपने चैट लिस्ट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, पूरा फंक्शन इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अब इस चीज़ को whatsapp ने सुधारा है और whatsapp अब जो है लोगों के मन के ऊपर छोड़ दी है कि आप एग्री करना चाहती है तो करिए और नहीं चाहती है तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप पूरा के पूरा फंक्शन इस्तेमाल कर पाओगे और whatsapp अकाउंट आपका डिलीट वगैरह नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको डिटेल में समझा कर बता दिया है। आशा करेंगे आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने whatsapp वाले दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर करिए और आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि क्या आपने whatsapp की नया वाला प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री किया था या फिर नहीं किया था। तो यहाँ पर हमने डिटेल में समझा दिया है। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम चैनल पर इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते रहते हैं। धन्यवाद।